नर्मदे हर। आज माँ रेवा की परिक्रमा का चौसठवां दिवस। bhadal से निकले हैं, दो तीन पहाड़ी चढ़ने के बाद अभी यहाँ तक पहुँचे हैं। सफ़र ज़्यादा नहीं हुआ है, दो या तीन किलोमीटर का हुआ होगा, लेकिन चढ़ाई ने पूरा इम्तहान ले लिया है। ढाबरी और खप्पर माल तक पहुँचना है, लेकिन ये पहाड़ियाँ, ये कंदराएं, ये घाटियाँ कितना इम्तहान लेंगी, कितनी कड़ी परीक्षा लेंगी नहीं जानते। बस माँ नर्मदा से थोड़ी सी विनती करते हैं, थोड़ी सी प्रार्थना करते हैं और बस एक कदम, एक कदम रखते हैं और एक एक कदम करते हुए इस पहाड़ी को लांघने की कोशिश करते हैं। यहाँ के बच्चे, यहाँ के ग्रामीण इन पहाड़ियों को लांघना चढ़ना नहीं कहते, वे कहते हैं बस दो तीन पहाड़ी कूदोगे कि ढाबरी आ जाएगा। कूदना उनके लिए बहुत आसान है। उन्होंने हनुमान जी को कूदते हुए देखा है, उन्होंने बंदरों को कूदते हुए देखा है। वे खुद भी कूद कूद कर एक पहाड़ी से दूसरी पहाड़ी पर पहुंच जाते हैं। नीचे तलहटी से पीने के लिए पानी लाते हैं और ऊपर बने किसी झोपड़े में रहते हैं और वहाँ अपना जीवन बसर करते हैं। इतना नीचे से इतना ऊपर तक जो पानी लाता है वो फिर किसी पहाड़ी को कूद सकता है, किसी पहाड़ी को लांघ सकता है, किसी पहाड़ी को आसानी से पार कर सकता है। लेकिन जिसके जीवन में पहली बार इस तरह के पहाड़ हों, जिसके जीवन में पहली बार पहाड़ चढ़ने की चुनौती हो, वो भला इन्हें कूदना क्या, इन्हें लांघना क्या, इन्हें एक एक डक करके पार कर जाए, यही बहुत बड़ी बात है। पानी जितना कठिन है ऊपर तक लाना, ऊपर यहाँ पहाड़ी पर जीवन भी उतना ही कठिन है। पानी भरने के लिए, नीचे का सामान ऊपर लाने के लिए जिस तरह गधों का साथ ज़रूरी है, उसी तरह सभी का आपस में मिलजुल कर रहना भी ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ चुनौतियाँ केवल प्रकृति के साथ नहीं है, बल्कि उन जंगली जानवरों के साथ भी है। उनसे भी मुठभेड़ करनी पड़ती है जो मनुष्यों पर हमला करते हैं, मनुष्यों पर आश्रित जो जानवर हैं उन पर हमला करते हैं। उन सब से लड़ना है, उन सब से जूझना है और जूझते हुए इस पहाड़ पर पलाश की तरह खिले रहना है, उगते हुए सूरज की तरह लाल रहना है, चांदनी की तरह शीतल रहना है और धरती की तरह सब कुछ सहते जाना है, बर्दाश्त करना है।
जीवन आसान नहीं होता। इन पहाड़ों पर तो बिल्कुल भी नहीं होता, लेकिन ये पहाड़ी लोग उसे आसान बना लेते हैं। उनके कदमों के नीचे सारी मुश्किलें आसान हैं, सरल हैं। नर्मदे हर।